इस movie की स्टार्ट में हम शिप में शख्स को देखते हैं, वहीं पर उसके दोनों बच्चे भी थे। बच्चे उस बड़े से शिप को देखकर काफी ज्यादा खुश होते हैं और वो प्रे करते हैं कि काश उनके पास ऐसी ही शिप होती। ये देखकर डैड उनके पास आते हैं और वो उन्हें बताते हैं कि मैं तुम बच्चों को एक स्टोरी सुनाऊंगा जो कि Aladdin और उसके दोस्त जीनी की है। सीन चेंज हो जाता है और अब हमें अतीत का वक्त दिखाया जाता है। हम किंगडम में Aladdin नाम के शख्स को देखते हैं जो कि थीफ यानी चोर होता है और ऐसा ही करके वो अपना गुजारा किया करता था। इसके साथ ही Aladdin रहम और नेक दिल का बंदा होता है जो कि गरीब लोगों की हेल्प किया करता था। वही हम इस किंगडम की प्रिंसेस को देखते हैं जिसका नाम जैस्मिन होता है। जैस्मिन भी Aladdin की तरह रहम दिल होती है, जिस वजह से वो भूखे बच्चों को ब्रेड दे रही थी। उसी दरमियान शॉप का ओनर उसे ऐसा करता हुआ देख लेता है, जिस वजह से वो जैस्मिन से पैसे मांगता है, लेकिन जैस्मिन के पास पैसे नहीं होते हैं, जिस वजह से ओनर फोर्सफुली ब्रेसलेट को उससे अलहदा करने लगता है। तभी उसी दरमियान Aladdin वहां पर आ जाता है और वो उन सब लोगों की नजरों से बचकर यानी उन सभी को चकमा देकर वो दोनों वहां से निकल जाते हैं। बाद में Aladdin जैस्मिन को लेकर अपने घर पर आ जाता है। उसके घर से प्रिंसेस का पैलेस भी दिख रहा था। खैर बाद में टाइम स्पेंड करने के बाद प्रिंसेस वहां से जाने लगती हैं, लेकिन वो Aladdin को अपनी रियल पहचान नहीं बताती हैं कि वो प्रिंसेस हैं, बल्कि वो तो उसे बताती हैं कि वो पैलेस में प्रिंसेस के लिए वर्क करती हैं। बाद में Aladdin को पता लगता है कि उसके दोस्त मंकी ने प्रिंसेस ब्रेसलेट स्टील कर लिया है। इस बात से उसे काफी ज्यादा बुरा लगता है। इधर हम मैजिशियन को देखते हैं जो कि किंग का खास आदमी होता है। मैजिशियन उस केव में रखे मैजिकल लैंप को हासिल करना चाहता था, लेकिन इसके लिए उसे केव के अंदर जाना था। लेकिन उस केव के अंदर वही शख्स जा सकता था जो कि रहम और नेक दिल का बंदा हो। इधर पैलेस में प्रिंसेस से मैरिज करने के लिए अलग अलग किंगडम से काफी सारे किंग्स आए होते हैं, लेकिन कोई भी किंग प्रिंसेस को पसंद नहीं आता है। इसी वजह से वो सबको रिजेक्ट कर देती है। इधर मैजिशियन अपनी शक्तियों की हेल्प से सुल्तान को अपने कंट्रोल में कर लेता है और वो उससे दूसरे किंगडम पर अटैक करने का कहता है। तभी उसी दरमियान ही प्रिंसेस भी वहां आ जाती हैं और वो सुल्तान को उस किंगडम पर अटैक करने के लिए इनकार कर देती हैं। वहीं नाइट में Aladdin महल के सिपाहियों से बचकर पैलेस में दाखिल हो रहा होता है। वहां पर पैरट भी मौजूद होता है जो कि Aladdin को पैलेस में दाखिल होते हुए देख लेता है, इसीलिए वो इसके बारे में मैजिशियन को बता देता है। इधर Aladdin प्रिंसेस का ब्रेसलेट उसे वापस करता है और वो उससे सॉरी बोलकर वहां से निकल जाता है। तभी उसी दौरान ही मैजिशियन उसे पकड़ लेता है, क्योंकि उसे रहम और नेक दिल बंदे की तलाश होती है और ये सारी क्वालिटीज Aladdin के अंदर ही होती हैं। बाद में मैजिशियन Aladdin को लेकर केव के पास आ जाता है। वो उसे बताता है कि केव के अंदर मैजिकल लैंप रखा हुआ है, तुम्हें उस लैंप को मुझे लाकर देना होगा। ध्यान रहे कि तुम केव में मौजूद किसी भी चीज को टच नहीं करोगे और अगर तुम वो लैंप लाने में कामयाब हो गए तो मैं तुम्हें काफी सारा गोल्ड दूंगा, जिससे तुम काफी रिच हो जाओगे, जिसके बाद तुम प्रिंसेस से मैरिज कर लेना। Aladdin उसकी बात पर अग्री हो जाता है और वो अपने दोस्त के साथ केव के अंदर दाखिल हो जाता है। केव में काफी सारी कीमती चीजें रखी हुई थी, लेकिन वो किसी भी चीज को टच तक नहीं करता है। वहीं पर उसे कारपेट नजर आता है जो कि स्टोन के नीचे फंसी हुई थी, जिस वजह से वो स्टोन को अलहदा करके उसे आजाद कर देता है। बाद में वो मैजिकल लैंप को हासिल कर लेता है, लेकिन तभी उसका दोस्त मन की रेड डायमंड को स्टील करने की कोशिश करता है, जिस वजह से केव में काफी तेज हलचल होने लगती है और केव के अंदर लावा आने लगता है। उसी दौरान ही मैजिशियन वहां पर आ जाता है। Aladdin उसे लैंप देता है, लेकिन मैजिशियन उसकी हेल्प करने की बजाय उसे ही नीचे गिरा देता है। बाद में Aladdin का फ्रेंड उसे बताता है कि नीचे गिरने से पहले ही उसने लैंप को स्टील कर लिया था। बाद में Aladdin जैसे ही लैंप को घिसता है तो उससे जायंट जिन बाहर निकलता है, जो कि Aladdin को बताता है कि वो उसकी तीन ख्वाहिशें पूरी कर सकता है। Aladdin उसे अपनी पहली ख्वाहिश बताता है कि वो उन दोनों को यहाँ से सही सलामत बाहर निकाले। जीनी ऐसा ही करता है और वो उन दोनों को बाहर निकाल लेता है। इससे Aladdin जिन से काफी ज्यादा खुश हो जाता है और वो उसका शुक्रिया अदा करता है। बाद में वो जिन से सवालात करता है कि उसकी ख्वाहिश क्या है, जिस पर जिन उसे बताता है कि वो लैंप से हमेशा के लिए निजात पाना चाहता है, यानी वो हमेशा के लिए आजाद होना चाहता है। इसके साथ ही वो उससे कहता है कि तुम मेरी पहली विश को पूरी करो, जिस पर जिन उसे बताता है कि ये तुम्हारी दूसरी विश है, लेकिन Aladdin उसे ये प्रूफ करके बता देता है कि ये उसकी पहली विश थी ही नहीं, इसीलिए जीनी को उसकी बात माननी पड़ती है। बाद में Aladdin उससे पहली ख्वाहिश में मांगता है कि वो उसे प्रिंस में तब्दील कर दे, कि वो प्रिंसेस के पास जाकर उसे प्रपोज करके उससे मैरिज कर सकें, जिसके बाद ये सब पैलेस आ जाते हैं। Aladdin काफी ज्यादा नर्वस होता है, इसीलिए वो सही से किसी से भी बात नहीं कर पाता है और न ही वो प्रिंसेस के दिल में अपने लिए जगह बना पाता है। मैजिशियन को बिल्कुल भी पता नहीं लगता है कि वो प्रिंस कोई और नहीं बल्कि Aladdin है। बाद में सुल्तान प्रिंस को रात की पार्टी में इनवाइट करते हैं। नाइट में Aladdin प्रिंसेस के पास जाता है और इसके साथ ही वो काफी अच्छा डांस करता है, लेकिन इन सब के बावजूद भी प्रिंसेस उससे इम्प्रेस नहीं होती है। बाद में प्रिंस कारपेट के साथ प्रिंसेस के पास जाता है, जिसके बाद ये दोनों साथ में क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। बाद में जब प्रिंस जैस्मिन को छोड़ने आता है, वापस से उसे मैजिशियन का पैरट देख लेता है, जिससे उसे शक हो जाता है कि वो प्रिंस कोई और नहीं बल्कि Aladdin ही है। नेक्स्ट डे मैजिशियन Aladdin को पकड़ लेता है और वो उसे पानी में फेंक देता है। उसी दौरान ही दोस्त भी लैंप के साथ वहां पर आ जाता है और वो लैंप को पानी में फेंक देता है। Aladdin का हाथ लैंप पर लगता है, इसीलिए जिन बाहर आकर उसकी जान बचा लेता है। इस तरह Aladdin की दूसरी विश भी पूरी होती है। बाद में Aladdin मैजिशियन की असलियत सबके सामने ला देता है, इसीलिए वो लोग मैजिशियन को कैद कर लेते हैं। बाद में प्रिंस जीनी से कहता है कि मेरी लास्ट विश है कि तुम मुझे हमेशा के लिए ही प्रिंस बना दो, क्योंकि अब मैं पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं बनना चाहता हूँ। इस बात से जिन नाराज हो जाता है क्योंकि Aladdin ने उससे कहा था कि वो लास्ट विश में उसे हमेशा के लिए लैंप से छुटकारा दिला देगा। बाद में जब प्रिंस वहां से जा रहा होता है तो वे में ही मैजिशियन उससे लैंप को हासिल कर लेता है और वो जिन से पहली विश उस किंगडम का किंग बनने का मांगता है, जिस वजह से जिन ऐसा ही करता है। अपनी दूसरी विश में वो जिन से उसे दुनिया का सबसे पावरफुल बनाने का कहता है। जिन उसकी ये विश भी पूरी कर देता है। उसी दरमियान ही Aladdin वहां आकर लैंप को स्टील करने वाला होता है, लेकिन इससे पहले ही मैजिशियन उसे पकड़ लेता है और वो उनके सामने उसकी सारी असलियत ले आता है कि वो कोई प्रिंस नहीं बल्कि चोर है। बाद में वो उसे मरने के लिए बर्फीली प्लेस पर फेंक देता है, लेकिन कारपेट वहां आकर उन दोनों सेव कर लेती हैं। नेक्स्ट डे मैजिशियन प्रिंसेस से मैरिज करने वाला होता है। उसी पल प्रिंसेस की नजर Aladdin पर पड़ती है, इसीलिए वो उससे लैंप को लेकर Aladdin के पास आ जाती हैं। मैजिशियन इस बात से काफी नाराज हो जाता है, इसीलिए वो अपने पैरट का साइज काफी बड़ा कर देता है और बाद में मैजिशियन उन्हें पकड़ ही लेता है। Aladdin उससे कहता है कि बेशक तुम पावरफुल हो, लेकिन तुम जिन से ज्यादा पावरफुल तो कभी नहीं हो सकते। इस बात पर उसे काफी गुस्सा आता है, इसीलिए वो जिन से उसे उससे भी ज्यादा पावरफुल बनाने का कहता है, लेकिन सबसे ज्यादा पावरफुल होते ही वो लैंप में कैद हो जाता है। बाद में जीनी लैंप को काफी दूर फेंक देता है। Aladdin लास्ट विश मांगकर उसे इंसान में तब्दील कर देता है। बाद में प्रिंसेस Aladdin से शादी कर लेती है।
जिन भी शादी कर लेता है और इससे उसे दो बच्चे होते हैं। और इसी के साथ ही ये movie यहीं पर एंड हो जाती है। Thank you so much for watching.